दोस्तों नमस्कार जैसे आप स्कीन पर देख रहे हैं कि यहाँ एक कोई डिवाइस है इसका काम क्या है और यह कहां पर लगा होता है तो इसी पर वीडियो है यह हमारी आई अब बी की वासी मशीन है तो चलो हम आपको दिखाते हैं पीछे साइड चलेंगे तो दो इसकुरू होता है इन दोनों इसकुरू को आप खोलेंगे खोलने के बाद जो उपर का कवर होगा या ढखकन होगा उसको आप बाहर निकालेंगे अभी एक स्कुरू खुला है और दूसरा भी हम खोल रहे हैं और यह खोल गया अब हम उपर का धकन उठाएंगे और फिर देखते हैं यह आप देखेंगे इनलेट वाल में यह आपका इक्कोवा एनरजी एक डिवाइस लगा हुआ है जो इसका काम होता है कि हार्ड वाटर को सोप्ट वाटर में कनवर्ड करना यह कनवर्ड करता है और दूसरी बात यह है कि आप इसको चाहे बोरिंग का पानी से चलाओ या आप जो सपलाई की पानी आता है उससे चलाओ कोई भी फरक नहीं पड़ेगा तो जब आप सफेद कपड़ा के धुलाई करते हैं कुछ दिन बाद वह कपड़ा पीलापन हो जाता है तो उसकी भी समस्या इस डिवाइस जो लगी है उसकी भी समस्या खतम हो जाएगी और मसीन के अंदर जो स्केलिंग की समस्या होती है वो भी खतम हो जाएगी तो ये जो device लगा हुआ है इसको हम equa energy कहते हैं तो दोस्तो ये inlet wall पे देखेंगे आप इसमें 2 pipe लगी होती है तो एक pipe पे यहाँ equa energy device लगी होती है ये हमारी IFB की washing machine है 14.00 rpm 8 kg की है तो जैसा कि मैं आपको दिखाना चाता हूँ ये आपका equa energy लगा हुआ है तो मैं ऐसी सी वीडियो आपके लिए चुन के लाऊंगा कि इनका कारे क्या होता है और ये कहां पे लगे होते हैं तो जैसे कि आप screen पे देख रहे हैं तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए होता हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लेना बेल आइकन जरूर दबाना ताकि ऐसी ऐसी वीडियो बनते है तो आपन notification पहुँचे और बेल आइकन जरूर दबाएं अगर वीडियो अच्छे लगती है तो like, share, comment जरूर करें और वीडियो देखेने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद